हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं RAJ COMICS में PRET UNCLE SERIES की तीसरी कॉमिक्स भूत राजा का तीसरा और अंतिम भाग। तभी आए, ये क्या है? आई भूत। <laughs> गोविंदा नाम है मेरा, गोविंदा चेचक वाला। भागो! पहले ही कहा था कमबख्त को छोड़ दे इनका ख्याल, नहीं तो नहीं नहीं जी, मैं पकड़ के रहूंगा इस लड़की को। अब एक भूत देखकर फूंक सरक गई, खामा खामा मैं दो दो बार पिटवा दिया। मेरी तौबा, मेरे बाप की तौबा, जो आज के बाद कोई बुरा काम करूं। अच्छा ख्याल है बॉस, बार बार इस भागने और पिटने से तो बच जाएंगे। थैंक यू भूत अंकल, जरूर आपको प्रेत अंकल ने भेजा है मेरी मदद करने के लिए। <laughs> प्रेत अंकल ने नहीं, भूत राजा ने भेजा है मुझे तुम्हें उठाने के लिए। क्या? <laughs> बहुत सी खोपड़ियां मिलेंगी मुझे इस काम के बदले में। नहीं, बचाओ! <laughs> कोई नहीं बचा सकता गोविंदा चेचक वाला से तुझे। सचमुच कोई नहीं बचा पाया बेचारा, बेचारी बेबी को। शाबाश गोविंदा, डाल दो इसे कैद खाने में और ऐश करो। नहीं, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो मुझे प्लीज। चिल्लाती ही रह गई बेबी और ला पटका उसे कैद खाने में। बहुत गंदे भूत हो तुम, आ जाने दो मेरे प्रेत अंकल को, वो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। अंकल, अंकल मुझे बचा लीजिए। भूत राजा, अब तेरे जुल्म मासूम बच्चों पर भी होने लगे हैं, अब तू ज्यादा दिन जिंदा नहीं रहेगा। खबर पहुंची इरी की गुफा तक। ओह, वो कमीना अब नीचता पर उतर आया है, हमें हराने के लिए एक बच्चे का सहारा ले रहा है। उसने बेबी को उठवाया। मैं उस कमीने को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। हाँ जैकब, हम अभी अपनी पूरी प्रेत मंडली के साथ उसके अड्डे पर हमला करते हैं। लेकिन हवेली पर कब्जा करके आप उसे मार नहीं सकते। मैं जानता हूँ। क्या मतलब? मतलब यह कि भूत राजा तो सिर्फ एक अक्स मात्र है, असल में उसकी जान तो कहीं और सुरक्षित है। यानी कि आपको सब कुछ मालूम है, लेकिन मैं कुछ नहीं समझ पा रहा। जैकब, जैसे पुरातन काल में राक्षस वगैरह अपनी जान किसी चिड़िया तोतों में डालकर अपनी जिंदगी को कहीं सुरक्षित रख देते थे, उसी तरह का कुछ चक्कर भूत राजा का है। इसी कारण वो बार बार मेरे हाथों से बचकर निकल जाता है। ओह, तो हमारा फिर भूत राजा के अड्डे पर हमला करना भी बेकार है? नहीं, ऐसी बात नहीं है। वहां जाकर हम बेबी और गुरुकट को तो ब-, गुरुकट को तो बचा ही लेंगे और उसकी प्रेत मंडली को भी समाप्त कर सकते हैं। हम्म, हो सकता है इसी चक्कर में हमें यह भी पता लग जाएगा कि भूत राजा ने अपनी जान कहाँ सुरक्षित कर रखी है। फिर क्या था, पूरी रणनीति तैयार कर इरी चल पड़ा अपनी प्रेत मंडली के साथ भूत राजा के अड्डे पर धावा बोलने।
और जा पहुँचे भूत राजा के अड्डे के पास। तैयार हो मेरे प्रेत साथियों, सबने एक साथ हमला करना है। मैं मांत्रिक दंड से तुम्हारी मदद करूँगा। और जैकब तुम इसी बीच मौका पाकर हवेली के अंदर घुसोगे, बेबी और गुरुगढ़ को बचाने के लिए समझ गए ना? जी। और जिप्सी तुम भी बाहर से प्रेतों, बाहर के प्रेतों को नहीं, बाहर के प्रेतों से नहीं उलझोगी। तुम्हें भी जैकब के साथ रहना, हवेली के मार्गदर्शन के लिए, ताकि जैकब जल्दी से जल्दी कैद खाने तक पहुँच सके। जी अच्छा। फिर अचानक आक्रमण! बोलो प्रेत मंडली की जिंदाबाद! आए, ये क्या? अरे, ये तो एरी है, अपनी प्रेत मंडली के साथ। जूझ पड़े सब प्रेत योद्धा कपटी प्रेतों से। हाय, ये कैसे मार रहे हैं? <clears throat> सॉरी हम तो ऐसे ही मारते हैं स्टाइल से। शाबाश साथियों, धूल चढ़ा दो सबको। था और तहलका मच गया हवेली के चारों तरफ़। जब इरी के मांत्रिक दंड से निकली किरणों ने भूत राजा के प्रेतों को भस्म करना शुरू किया, तब मौके का फ़ायदा उठा। घुस गए जैकब और जिप्सी हवेली में। जैकब, इधर से ये रास्ता सीधे कैद खाने तक जाएगा। मंकी पांडे बौखलाया सा प्रेत लैब में घुसा। भूत राजा भूत राजा, इसी ने अपनी प्रेत मंडली के साथ हवेली पर हमला बोल दिया है। ओह, तुम बाहर जाकर लकवा गन के साथ अपने साथियों की मदद करो, मैं भी अभी आ रहा हूँ। अच्छा भूत राजा। यह कमबख्त तो बड़े चालू निकले। मैं तो सोच रहा था इरी जैकब को भेजेगा बेबी को चढ़ाने के लिए। इसने तो पूरी प्रेत मंडली के साथ ही दावा बोल दिया। जल्दी से बेबी और गुरुकट को कब्जे में करता हूँ, कहीं वे कैद खाने तक ना पहुँच जाएँ। इधर ताला टूटा कैद खाने का खटाक। बेबी, बेटी, पिताजी, प्रेत अंकल। शाबाश बेटे। और जिप्सी, तुम इन्हें लेकर जाओ, मैं भूत राजा को पकड़ता हूँ, कहीं निकल ना जाए वो। अच्छा जैकब। दौड़ पड़ा जैकब जिप्सी द्वारा बताए रास्तों पर प्रेत लाइफ की ओर। छोड़ूँगा नहीं मैं उसे आज। भूत राजा मिल गया रास्ते में ही उसे। तुम? हाँ मैं बेबी और गुरुकट को कैद खाने से आज़ाद करवा कर आ रहा हूँ, और अब तुझे इस दुनिया से आज़ाद करूँगा कमीने। <laughs> अरे तुम क्या मारोगे मुझे? मुझे तो मैं, तुझे तो मैं चुटकियों में मसल दूँगा। अभी देखता हूँ कौन किसे मसलता है चुटकियों से। कम नहीं था भूत राजा भी। ठाक। भारी पड़ रहे थे दोनों एक दूसरे पर। ए रुक जाओ वरना गोविंदा चेचक गन चला तुम्हें चेचक का मरीज़ बना देगा। तभी पीछे से आ! बनाएगा चेचक का मरीज़। अब क्या तेरी भभूत चलाएगी चेचक गन? इरी अंकल, इरी। बरसों बाद मिले थे दोनों गुरु भाई। ओ इरी, मैं जानता था किसी दिन तुम ही मुझे आज़ाद कराओगे। आओ अब उस भूत राजा को देखते हैं। इधर हवेली के एक हिस्से में बंकी पांडे चढ़ गया टकला गंजू के हत्ते। खोते का पुत्तर हमें लकवे का मरीज़ बना गया था। टाक, आज देखते हैं कैसे बचेगा तू हमारे हाथों से। गूंजने लगी आवाज़ें ढिशुम धाड़ धाड़ और हाय हाय की। कुछ देर बाद हमारी लकवे की बीमारी का इलाज तो कर दिया था जिप्सी ने, पर अब देखते हैं तेरा इलाज कौन करेगा, साला भूत कहीं का। हाय रे, अब मेरी बुरी आत्मा का क्या होगा?
चल आजा टकले, अब उस भूत राजा को ढूंढे। चल, इधर जैकब और भूत राजा दोनों एक दूसरे से जूझ रहे थे। धप धप धप। ओ, लगता है एरी आ रहा है। मुझे यहाँ से फूट लेना चाहिए, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। भूत राजा ने अड़ाई एक, उड़ाई एक भभूत। चारों ओर फैल गया धुआँ। ओ, ये क्या? और जब धुआँ छटा, अरे, कहाँ गया वो? निकल चुका था भूत राजा वहाँ से, जब तक एरी वहाँ पहुँचा। ओ जैकब, तुम ठीक हो ना? मैं तो ठीक हूँ, पर वो कमीना निकल गया मेरे हाथ से। मैं जानता हूँ वो कहाँ गया होगा। कहाँ गया होगा? अगर तुम्हारा नाम जैकब है तो समझो वो तुम्हारी कब्र पर गया होगा। क्या? क्योंकि जैकब नाम के प्रेत की कब्र पर उसने अपना प्रेत काटू को बिठा रखा है और मेरी जानकारी के मुताबिक उसके प्रेत काटू में ही भूत राजा की जान है। ओह, जैकब उसे जल्दी रोको। अगर वो प्रेत काटू में प्रवेश कर गया तो उसे मारना असंभव हो जाएगा और वो तुम्हारी कब्र पर बैठा है, फिर तो तुम्हें भी कोई, तुम्हें भी कई परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। मैं जाकर उसे रोकता हूँ। जैकब तूफ़ान से भी तेज गति से निकला अपने लक्ष्य की ओर। आओ गुरुगट, हमें भी जल्दी पहुंचकर जैकब की मदद करनी चाहिए। कब्रिस्तान में। इरी, तूने मुझे बहुत नुकसान पहुँचाया, छोड़ूँगा नहीं मैं तुझे। भूत राजा, तेरे तो अब हो गए दिन पूरे। इससे पहले कि समा जाता भूत राजा प्रेत काटू में। उफ! तुम फिर मेरे रास्ते में आए, हट जाओ वरना अच्छा नहीं होगा। जैकब जब किसी का रास्ता रोकता है तो समझो उसे रास्ते से हटा कर ही हटता है। अब तुझे भी इस दुनिया से हटा कर ही हटूँगा। ओह, लगता है इसे मेरे जीवन का रहस्य मालूम हो गया है। जल्दी से प्रेत काटू में समा जाता हूँ। भागा भूत राजा प्रेत काटू की तरफ़, लेकिन इसी बीच पकड़ लिया बीच रास्ते में ही जैकब ने भूत राजा को। नहीं! भूत राजा साहब, मुझसे टकराए बिना तुम प्रेत काटू में नहीं समा सकते, समझे? बौखला गया भूत राजा। नहीं, छोड़ दो मुझे। छोड़ रहा हूँ। बिलबिला क्यों रहा है? मैं तुझे नहीं मारूँगा। वो देख गिरी आ गया है। मुझे मालूम है कि बाकी का काम तो वही करेगा। मंत्र दंड से एक किरण निकलकर टकराई प्रेत काटू से और आई! और कुछ ही पलों में वहाँ खाक थी भूत राजा और काटू की। सभी जानते हैं कि एक दिन उन्हें इसी खाक में मिलना है, फिर भी पता नहीं क्यों लगे रहते हैं सारी ज़िंदगी एक दूसरे से बड़ा होने की होड़ में, बुरी, बुरा से बुरा काम करने में। नहीं! बस भूत राजा, तुम्हारा समय अब पूरा हो गया, अब कोई फ़ायदा नहीं रोने बिलबिलाने का। इरी ने मंत्र दंड किया प्रेत काठू की ओर। बस जैकब, छोड़ दो अब इसे। क्योंकि अंकल ये भूल जाते हैं कि बुराई का अंजाम आखिर बुरा ही होता है, लेकिन आप सब भी याद रखना, बुराई का अंजाम बुरा ही होता है। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं PRET UNCLE SERIES में अगली कॉमिक्स थोडांगा का प्रेत में। तब तक के लिए धन्यवाद।